हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। स्टूडेंट्स, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यदि आप हमारी इस वीडियो को देखते टाइम या तो टीवी देख रहे हैं तो उसको बंद कर दीजिए, किसी से डिस्कस कर रहे हैं तो बंद कर दीजिए डिस्कस करना। जब आप बिल्कुल साइलेंट मोड में बैठे हों, सिर्फ अकेले हों, तब इस वीडियो को आगे देखिए, वरना बिल्कुल इस वीडियो को मत देखिए, इसका कोई भी आपको फ़ायदा नहीं होगा। स्टूडेंट्स, आप जो कि सभी लोग हाई कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं, लगभग आपको पहले 1200 पद देखने को मिले थे, अब 1100 कुछ पद आपको देखने को मिलते हैं इस एग्जाम में। और कम से कम फॉर्म आप मान के चलिए कि 2 से 3 लाख फॉर्म मिनिमम तो डलने वाले हैं इस वैकेंसी के लिए। और सिलेक्शन होगा कितने का? सिर्फ 1100 के फर्स्ट एग्जाम में 3000 लोग, लगभग 3 गुना अगर बुलाए भी गए हैं तो मानिए आपके 3300 या 3500 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होगा। और मेंस की जो लिस्ट होगी उसमें करीब 1500 बच्चों का होगा, जिनमें से 1100 कुछ बच्चे जो रहेंगे वह वेटिंग लिस्ट से उठकर मेन में उनका सिलेक्शन होगा और बाकी की वेटिंग लिस्ट में आएंगे। लेकिन क्या उस 3 लाख में से आप वो स्टूडेंट हैं जिसका सिलेक्शन इस वैकेंसी के लिए होगा? ये आप कैसे निर्धारित करेंगे? आज सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। देखिए स्टूडेंट्स, जब तक आपके पास में प्रॉपर गाइडेंस नहीं होगा किसी भी वैकेंसी को लेकर, आप किसी भी एग्जाम को नहीं निकाल सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में अगर आप लास्ट तक बने रहते हैं तो आपको बहुत से आपके जो मन में क्वेश्चंस हैं उनका आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। लेकिन बस शर्त यही है कि यदि आप कहीं अभी व्यस्त हैं, आपका माइंड अगर प्रॉपर नॉर्मल नहीं है, आप टीवी देख रहे हैं या आप किसी से बात कर रहे हैं, तो बिल्कुल आप टोटल बंद करके सिर्फ आज इस वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको बहुत से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो देखिए, हम स्टार्ट करते हैं और हम एक एक बात करते हैं आज हम जो आपको समझाने वाले हैं उसके बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, जो सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए होना चाहिए इस परीक्षा को लेके कि परीक्षा में कितना समय है। हालांकि ये तो क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट द्वारा अक्सर पूछा जाता है कि सर परीक्षा में कितना समय है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस परीक्षा में लगभग आपका फरवरी तक एग्ज़ाम हो सकता है, अगर कोई भी कंडीशन आपकी चेंजेस नहीं होती हैं, जैसे कि कोरोना का लॉकडाउन लगना, हो सकता है उसकी भी अफवाहें बहुत आ रही हैं, अगर ऐसा होता है तो हो सकता है आपका जो एग्ज़ाम है पोस्टपोन्ड हो जाए। लेकिन एक हमारा ये भी हो सकता है, संभावना ये भी बन सकती है कि आपका एग्ज़ाम फरवरी के लास्ट में ही हो जाए। तो लगभग हम मान के चलेंगे कि अभी आपके पास में 2 महीने हैं और 2 महीने में आपको तैयारी करना है। ये आपको अपने मन को समझा कर रखना होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने अपने मन माइंड में सेटअप कर लिया कि एग्ज़ाम तो पोस्टपोन्ड होगा तो आपकी वास्तव में तैयारी नहीं हो सकती। आप कितना भी सोचेंगे तब भी आप तैयारी नहीं करेंगे। इसलिए माइंड सेट करके रखिए कि हमें 2 महीने में ही एग्ज़ाम देना है और एग्ज़ाम हो सकता है, इसलिए हमें 2 माह में ही तैयारी करना है।
नेक्स्ट आपके मन में जो क्वेश्चन आना चाहिए या आपको क्वेश्चन करना चाहिए कि मेरी इस एग्ज़ाम को लेके तैयारी है कितनी। आपको ये डेली आपको सोचना चाहिए कि आपकी तैयारी कितनी है। जब तक आप ये मंथन नहीं करेंगे कि आपकी तैयारी कितनी है, आप कहाँ से पता कर पाएंगे कि आपको और कितनी तैयारी करना आवश्यक है। तो सबसे पहले तो आप ये पता कीजिए कि आपकी तैयारी है कितनी। अब पता कैसे चलेगा? आपको आकाशवाणी तो होगी नहीं कहीं से, आपको पता ऐसे चलेगा कि देखिए बहुत से चैनल के माध्यम से सेट पेपर आपको उपलब्ध कराए जा रहे हैं, मतलब जो एग्ज़ाम होगा उसी आधार पर आपको तैयारी के लिए सेट पेपर दिए जा रहे हैं। और हमारे चैनल के माध्यम से भी संडे टू संडे आपको सेट पेपर दिया जाता है, टेस्ट आपका लिया जा रहा है ऑनलाइन, आपको वेबसाइट पर टेस्ट दिया जाता है, आप क्लिक करते हैं, जैसा एग्जाम वहाँ पर होना है उसी प्रकार से आपको यहाँ पर फैसिलिटी उपलब्ध है हमारे चैनल के माध्यम से। बहुत से स्टूडेंट्स जुड़ते भी हैं और वह टेस्ट भी दे रहे हैं और उनका हम आपको बताते भी, उनके नंबर भी अनाउंस करते हैं। उससे क्या होता है कि जब आपके नंबर आपको पता होंगे कि उसी एग्ज़ाम के जैसा एक टेस्ट आपने दिया और आपके नंबर 70 आए, 60 आए या 80 आए, तो आपको पता चलता है कि आपकी आखिरकार तैयारी है कितनी, आप कितने पानी में हैं। दूसरी बात, किस पोर्शन में आपकी कमी रह गई जिसके कारण आपके नंबर कम हो गए हैं, आपको यहाँ से ये भी पता चलता है। तो सबसे पहले तो मैं कहूँगा आपसे कि ये प्रश्न आपके मन में हो कि मेरी तैयारी कितनी है। उसके बाद उसको चेक करने के लिए आप कोई ना कोई टेस्ट सीरीज लीजिए जिससे आपकी तैयारी हो सके। और किसी और टेस्ट सीरीज को लेने से अच्छा है कि आप हमारे चैनल की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर लें, जो कि संडे टू संडे एग्जाम होता है, और आप अपना आकलन करें, आपका एनालिसिस करें और उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपको एक्चुअल में तैयारी करना कैसे है। इसके बाद में एक क्वेश्चन जब आपको ये पता है कि अब आपको करना क्या क्या है, तो उसके बाद में आपके मन में क्वेश्चन क्या है आना चाहिए कि इस परीक्षा में आखिर पूछा क्या क्या जाता है। तो आपको सबसे पहले किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन जब आप करें तो उसकी प्रिपरेशन से पहले आपको ये तो पता हो कि उसमें पूछा क्या जाएगा। भाई जैसे आपको आपके घर पर वापस जाना है या आपको आपके घर से पहली बार कॉलेज जाना है, तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि किस रोड तरफ जाना है, आपको किस दिशा में जाना है। पता चला कि आपका कॉलेज पूरब की तरफ है और आप जा रहे हो उत्तर की तरफ में, या आपका पूरब की तरफ कॉलेज हो आप जा रहे हो पश्चिम दिशा में, तो कभी पहुंच पाएंगे क्या? नहीं ना। लेकिन जब आपको सही दिशा पता होगी, सही एड्रेस पता होगा, तब आप तुरंत पहुंच सकते हैं। इसी प्रकार से परीक्षा में भी आपको पहले तो ये पता हो कि आपसे क्वेश्चंस किस पोर्शन से कितने पूछे जाते हो, किस तरह के। अब ये कैसे पता चलेगा? तो पहला तो कि भाई नोटिफिकेशन में जो दिया हुआ है कि इसमें से इतना क्वेश्चन आएंगे, इसमें से इतने क्वेश्चन आएंगे, वो आप देखिए।
उसके बाद आप यहाँ पर देखिए कि Old Question Paper किस प्रकार से आए थे, उसके लिए भी हमारे चैनल पर वीडियो है, वहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में पेपर की लिंक भी मिल जाएगी। जो Old Question Paper की वीडियो है उसको आप जब देखेंगे तो, तो आप उसको देखिए, ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स को देखिए, तब आपको पता चलेगा कि आखिरकार पूछा क्या-क्या जाता है। जब आपको ये पता होगा कि पूछा क्या-क्या जाता है, आप उसके आधार पर नेक्स्ट इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आपको ये मन में ये वाला भी क्वेश्चन होना ही चाहिए। उसके बाद मेरे कौन-कौन से विषय अच्छे हैं, मतलब आपको जब आपने देखा कि इस पेपर के लिए हमसे यहाँ यहाँ से इस प्रकार के क्वेश्चन किए जाते हैं, तो अब वह क्वेश्चन कौन-कौन से सब्जेक्ट से हैं और उन सब्जेक्ट में आपके कौन-कौन से बहुत अच्छे तैयार हैं, मतलब जिनमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, थोड़ी बहुत मेहनत करनी है, लेकिन वह सब्जेक्ट कौन से हैं जिनमें हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पर मेहनत करने की आवश्यकता है, इसके बारे में भी आपको आज ही डिसाइड करना होगा। जब आप वीडियो देख रहे हैं उसके बाद आप बिल्कुल सोचिए कि आपके कौन-कौन से विषय अच्छे हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट आपके बहुत अच्छे से प्रिपेयर हैं, आप उनमें थोड़ी ही मेहनत करनी है, लेकिन जिनमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है उनको सिलेक्ट कीजिए, उनसे किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं इसको आप चेक कीजिए, फिर आपको तैयारी करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आपको जब पता चल गया कि आपके सब्जेक्ट कौन-कौन से वीक हैं और उनकी आपको प्रिपरेशन करना है और किस प्रकार के क्वेश्चन करे जाते हैं, तो उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि आपके को कौन-कौन सी बुक से पढ़ना है। क्यों? क्योंकि मार्केट में तो बुक्स बहुत आ रही हैं, लेकिन आपको उन बुक्स से पढ़ना है जिनसे क्वेश्चंस बनने की बहुत ज़्यादा संभावना है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स मैं एक बात बताना चाहूँगा कि मार्केट में मध्य प्रदेश जो आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का एग्ज़ाम है, इसको लेकर कोई सी भी बहुत अच्छी बुक्स नहीं आई है और आप उन बुक्स को परचेस भी मत कीजिए, क्योंकि वहाँ पर कुछ भी बनाकर दे दिया गया है और आप सोचेंगे कि कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए बुक अच्छी है, स्पेशल कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए उसमें बहुत कुछ दिया है, तो आप बिल्कुल मत लीजिए। नॉर्मल जो आप तैयारी में बुक्स लेते हैं उन्हीं बुक्स को आपको परचेस करना है। स्पेशली कोर्ट के एग्ज़ाम के लिए जो बुक्स मार्केट में है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, आप उनको बिल्कुल मत लीजिए। लेकिन यहाँ पर आपको कौन-कौन सी किताबों से पढ़ना चाहिए यह आपको पहले तो समझना होगा, और यह समझने को कहाँ मिलेगा, जब आपको समझने को मिलेगा जब आप हमारा सब्सक्रिप्शन लेंगे। क्यों? क्योंकि मैं आपको यहाँ पर नहीं बताऊंगा कि कौन सी बुक से आपको पढ़ाई करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो स्टूडेंट्स हमसे सब्सक्रिप्शन लिए हैं, अगर हमने उनकी बुक्स उनको जो बताई हैं, अगर हम वो आपको भी बता दें तो फिर आप में और उनकी तैयारी में अंतर क्या रह जाएगा। तो इसके लिए अगर आप चाहें तो हमारा सब्सक्रिप्शन लें, हम आपको बुक्स बताएंगे कि किन बुक्स से आपको स्टडी करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो आप आपको हमारे स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे नंबर पर आप कॉल करें और आप जानकारी लें सब्सक्रिप्शन लेना कैसे है।
इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स कि किस विषय की और ज़्यादा तैयारी करनी है। मतलब आपको जब पता है कि आपके कौन से सब्जेक्ट प्रिपेयर हो गए हैं और कौन से आपके वीक हैं, अब आपको स्पष्ट पता होगा कि आपको किस सब्जेक्ट की और ज़्यादा तैयारी करने की आवश्यकता है। तो यहाँ से आपको ये भी पता करना चाहिए कि आपने माइंड में ही ये सब मंथन करना है, आपको किसी और से नहीं पूछना है। क्यों? क्योंकि आपकी तैयारी के बारे में सिर्फ आपको पता है, थर्ड इंसान को नहीं पता है, इसलिए सिर्फ आप इस पर मंथन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तैयारी को अच्छा करने के लिए कितना पढ़ना होगा। अब आपको जब ये पता है कि हमारे कौन से सब्जेक्ट वीक हैं, हमें किस सब्जेक्ट की और तैयारी करना है और हमें कितनी तैयारी करना है, तो इसके बाद में हमें ये पता करना है कि आखिरकार जो हमारा सब्जेक्ट वीक है हमें उसके लिए कितना और ज़्यादा पढ़ना है, कितना उसके लिए समय देना है। क्यों? क्योंकि जब तक आप टाइम डिवाइड नहीं करेंगे आपके पास में, देखिए जब आप पढ़ाई करेंगे लगभग 8 से 10 ही घंटे पढ़ पाएंगे आप पूरे दिन में, लेकिन उन जो 8 से 10 घंटे जो आपके टूटे फूटे दिन में आप स्ट्रेटजी बनाएंगे कि अब हम मैं 1 घंटे या 15 मिनट इस सब्जेक्ट को, 20 मिनट इस सब्जेक्ट को, जैसा भी आप स्ट्रेटजी बनाएं तो उसमें सबसे पहले आपको ज़्यादा टाइम किस सब्जेक्ट को देना है ये आपको क्लियर होना चाहिए, कम टाइम किस सब्जेक्ट को देना है ये क्लियर होना चाहिए, तभी आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो सकती है। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको किस सब्जेक्ट के लिए कितनी तैयारी करना है और कितना और ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो, क्या तैयारी करने का पर्याप्त समय है? तो देखिए, आपने जैसे कोई एक सब्जेक्ट है, अब उसको आप पढ़ना स्टार्ट किया, जैसे बहुत से स्टूडेंट्स कहते हैं सर एम पी जी के जी एस के लिए आप क्लास देंगे क्या, या हिंदी के लिए क्लास देंगे? तो मेरा उनसे सभी से कहना रहता है कि स्टूडेंट देखिए, आप इससे पहले भी कंपटीशन की बहुत सी क्लासेस में गए हैं या आपने ऑनलाइन क्लासेस भी देखी हैं, आप वहाँ पर कितना पढ़ते हैं? सिर्फ 1 घंटे या कोई ऑनलाइन क्लास में 1 घंटे, क्या वह पर्याप्त है? नहीं। अगर आप वही चीज़ किताब को अगर आप कोई ऑनलाइन क्लासेस वाले या आपको कहीं पर कोई कोचिंग वाले सर आपको पढ़ाते हैं इन एम पी जी के जी एस या नॉर्मल जी के जी एस, आप उसको जब पढ़ते हैं तो लगभग 2 से 3 महीने में ख़त्म करते हैं। लेकिन अगर आप वही एम पी जी के बुक को 1 महीने में अपनी सेल्फ स्टडी से ख़त्म करेंगे तो शायद आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज हो जाएगी, जितना आपको कोई पढ़ाने वाला भी नॉलेज नहीं दे सकता। इसलिए आप घर पर सेल्फ स्टडी अगर आप करेंगे, साथ में मैं ये नहीं कह रहा कि कोचिंग मत जाइए, लेकिन कोचिंग से ज़्यादा आप अपने घर पर तैयारी कीजिए। क्यों? इसका कारण देखिए, किसी भी कोचिंग में आपने देखा होगा 100 से 200 स्टूडेंट्स कोचिंग करते हैं, सिलेक्शन 2 या 3 या 10 स्टूडेंट्स का ही होता है। कारण वह 10 स्टूडेंट्स सेल्फ स्टडी करते हैं, ना कि उन सर पर डिपेंड रहते हैं। सर से तो सिर्फ थोड़ा बहुत माहौल के लिए वहां पर जाते हैं, लेकिन वो स्टडी करते हैं अपने घर पर। तो आपसे भी मेरा कहना है कि आप सर के चक्कर में आप वहां पर जाएं सिर्फ एनवायरनमेंट के लिए, लेकिन आपकी जो तैयारी होना चाहिए वो आपकी घर पर ही होगी। और घर पर कैसे होगी? आप जो बुक्स हैं उनको जब आप पढ़ेंगे, क्योंकि बहुत अच्छा कहा गया कि बुक्स आपकी बहुत अच्छी फ्रेंड्स होती हैं, मतलब बहुत अच्छी दोस्त आपकी बुक्स से अच्छा कोई नहीं हो सकता है। और एक बार आप मेरी बात मान के पढ़िए, आपको वास्तव में लगेगा कि बुक्स से अच्छा आपका कोई फ्रेंड हो नहीं सकता है। फिर जब इतनी आप तैयारी कर लें तो फिर आप एक प्रश्न आपके मन में जो मेन होना चाहिए कि क्या वास्तविकता में आप तैयारी कर रहे हैं या सिर्फ तैयारी करने का दिखावा कर रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं वह यह बात एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि वह वास्तविकता में तैयारी कर रहे हैं या दिखावा। जो स्टूडेंट्स मैंने बहुत से देखे हैं वह सिर्फ तैयारी का दिखावा करते हैं, बाहर पढ़ने जाते हैं और सिर्फ दिखाते हैं कि मैं बहुत तैयारी कर रहा हूँ, लेकिन वास्तविकता में अभी तक जितने पॉइंट समझाए इन पर कभी मंथन ही नहीं किया होता है। और जब मंथन नहीं करेंगे, आप एनालिसिस नहीं करेंगे किसी एग्जाम का, तब तक आप उस एग्जाम को कैसे क्लियर करेंगे, कैसे उसकी अच्छी तैयारी करेंगे। तो इसके लिए पहले तो आप ये देखिए कि आपकी वास्तविकता में आप तैयारी कर रहे हैं या सिर्फ दिखावा है। अगर आपने अभी तक मंथन नहीं किया, अभी तक एनालिसिस नहीं किया, तो आप मान के चलिए कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी का दिखावा कर रहे हैं, ना कि वास्तविकता में उसकी तैयारी कर रहे हैं। और मैं आपसे यही कहूँगा कि आपको तैयारी बहुत अच्छी करना है तो आप सेट पेपर लगाइए और बहुत अच्छे इंस्ट्रक्शन जो भी दें उनके इंस्ट्रक्शन को लीजिए। अब देखिए, जब आपको ये पता चल गया कि आपकी वास्तविकता में आप तैयारी कर रहे हैं या आप दिखावा, अब उसके बाद में और क्या अच्छा किया जा सकता है, मतलब आपकी अभी तक जितनी तैयारी है अब उसमें भी और अच्छा क्या आप कर सकते हैं, आपके मन में ये क्वेश्चन होना चाहिए। यदि आपके 80 नंबर आ रहे हैं तो अब और क्या अच्छा हो कि आपके 80 से 100, 90 के पार पहुंचे। 90 आ रहे हैं तो कैसे आपके 95 नंबर आ सके, 60 आ रहे हैं तो कैसे आपके 80 आ सके, 50 आ रहे हैं तो कैसे आपके 80 आ सके, कैसे आपके 85 आ सके और कैसे हम सिलेक्शन ले सके। इसके लिए आपके मन में कैलकुलेशन होना चाहिए। ये नहीं कि आपके 80 नंबर आ रहे हैं, सर ने वाहवाही दे दी है, अब तो सिलेक्शन हो ही गया। नहीं, वहां पर भी आपको आवश्यकता है कि आप देखें कि हम और क्या अच्छा करें, क्या और सुधार करें कि हमारे 80 से 85 या 90 नंबर हो जाएं। इसके बाद जब आप इतना देखेंगे, इतना समझेंगे तो आपकी तैयारी वास्तव में बहुत अच्छी हो जाएगी। इसके बाद जो हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, क्या मुख्य, मुख्य परीक्षा की तैयारी अभी से करना चाहिए? देखिए स्टूडेंट्स, बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो हाँ, कहते हैं कि जब मेरा पेपर निकल जाएगा तो हम तैयारी कर लेंगे मेंस की। लेकिन क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अभी आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन जब आपकी मेन परीक्षा है, मुख्य परीक्षा हो, उस टाइम पर आपके परिस्थिति अलग हो, आपके पास में बहुत कम समय हो, कोई कंडीशन ऐसी बन जाए जिसमें आपके पास बिल्कुल भी समय ना बचे तैयारी करने का, फिर क्या करेंगे? तो मेरा कहना है कि अभी से एक एक घंटे डेली डिक्टेशन की प्रैक्टिस कीजिए, मुख्य परीक्षा की प्रैक्टिस कीजिए, ताकि आपको एट ए टाइम जब आप पास आउट हो जाएं उस समय अगर आपका समय भी ना रहे तो कम से कम एक दो घंटे की मेहनत से ही आपका सिलेक्शन हो जाए। और मैं अभी कह सकता हूं विश्वास से कि जो स्टूडेंट अभी से मुख्य परीक्षा की तैयारी नहीं करेगा वो बिल्कुल भी पास आउट नहीं हो सकता, उसको बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। और मुख्य परीक्षा की तैयारी के लिए कोई भी ऑनलाइन चैनल से आप डिक्टेशन ले सकते हैं, जैसा कि हमारे चैनल से आपको डिक्टेशन दी जाती है, फ्री भी है, पेड भी है। आप अगर चाहेंगे तो आपको पेड में बहुत अच्छी डिक्टेशन दी जाती है, तो आप उसको ले सकते हैं। ये सभी आपको सब्सक्रिप्शन में मिलने वाला है, तो स्क्रीन पर जो नंबर है उस पर आप कॉल करके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, उसकी जानकारी तो ले ही सकते हैं। स्टूडेंट्स देखिए, इतनी जो बातें मैंने आज आपको बताई हैं इन पर आप मंथन कीजिए, और मंथन आपको करना है एकाग्रता के साथ जब आप अकेले बैठे हो। ऐसा नहीं कि भीड़ भाड़ में आप बैठे हैं, टीवी देख रहे हैं, आपके फैमिली वाले मेंबर्स बैठे हैं और आपने हेडफोन लगाया और सुन रहे हैं। जब तक आपका माइंड कॉन्सेंट्रेट ना हो इस वीडियो के लिए, आप फिर से इसको रिपीट करके देखिए, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मिस्ट्री हम कह सकते हैं छुपी हुई है कि आप एग्ज़ाम क्रॉस कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर मेरे द्वारा जो बताया गया है आपको अच्छा लगा है, इसमें क्या और अच्छा लग सकता है आपको, क्या और अच्छा हम आपको सुधार करके बताएं, क्या पॉइंट जोड़ना चाहिए था, इसके बारे में आप कमेंट कीजिए। क्या आपको हमारा इस तरह से आपको गाइडेंस देना पसंद आता है तो इसके बारे में भी आप कमेंट कीजिए, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए अधिक से अधिक, ताकि हमारा चैनल बढ़ सके और आप लोगों के लिए इसी प्रकार से वीडियोस मैं आपके लिए लाने के लिए प्रेरित होता रहूं। स्टूडेंट्स, यदि आपको लगता है कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना चाहिए तो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है इस पर कॉल कीजिए, क्योंकि आपका जो सब्सक्रिप्शन का अमाउंट है आपकी जॉब से बड़ा तो नहीं होगा, इसलिए आप जुड़ें और आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपकी इस प्रिपरेशन में। स्टूडेंट्स, हमारे साथ जुड़ने के लिए, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका हृदय की गहराई से धन्यवाद।